अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो ये तकरीबन शाम के चार पाँच बजे का टाइम है। तो नवेद को भेज के हम लोगों ने मंगाए थे समोसे और फिर हम लोग समोसे खा रहे थे। काफ़ी टाइम से रमज़ानों के बाद से, रमज़ानों में इतने भजिए वगैरह खाए थे कि दिल ही नहीं हो रहा था किसी चीज़ का फ्राई आइटम खाने का। पर आज बड़ा दिल हो रहा था कि समोसे मंगाएँ तो एकदम गरम गरम समोसे लेके आए थे नवेद। तो फिर हम लोग समोसे वगैरह खाए हम लोगों ने। वो एकदम अच्छे माशाल्लाह से खूब गरम गरम समोसे थे, एकदम मतलब पकड़ने में भी हाथ वो हो रहा था। तो काफ़ी मज़ा आ रहा था खाने में, इतने दिनों के बाद खाए तो। और फिर उसके बाद हमने चाय वगैरह पी, फिर मैं ना सब्ज़ी बनाने लगी। तो यहाँ पर मैं पत्ता गोभी की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा ज़ीरा डाला, जैसे वो है ना कलर चेंज होगा उसका। तो यहाँ पर मैंने दो डल्ली लहसुन की छोटी डल्लियाँ थी और दो दो से तीन हरी मिर्चें तेज़ वाली थी। मिक्सर में चॉप कर ली हैं बिना पानी के और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे, हम ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे। जैसा कि मैं आपको बताती हूँ, हमेशा लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है हरी सब्जियों में तो इसलिए। और फिर थोड़ी सी हल्दी, बस हमारे ये दो से तीन मसाले डालूँगी मैं और ये सब्ज़ी बना लूँगी। अच्छा छोटी सी पत्ता गोभी की सब्ज़ी थी, सिर्फ मुझे वही बनाना थी, क्योंकि रात में रिश्तेदारों के यहाँ बेटे की उनके मंगनी थी तो हम लोग वहाँ जाएंगे। पर सुबह सुबह का मतलब टेंशन रहती है, हस्बैंड भी और नवेद भी स्कूल टिफ़िन लेके जाते हैं तो सब्ज़ी वगैरह मैं रात में ही बना कर रखती हूँ, ताकि सुबह एकदम ताज़ी ताज़ी रोटी या पराठे जो भी कुछ बनाना है तो बना लें, क्योंकि सुबह मुझे पानी कपड़े वगैरह भी करना होते हैं तो सब्ज़ी का मैं रात में ही करके रखती हूँ अक्सर, बना के सब्ज़ी अलग रख लेती हूँ। अगर गोश्त वगैरह भी बनता है तो भी मैं सब्ज़ी एक आध अलहदा से बना के रखती हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी ढक्कन ढक दूँगी तो ये तो फटाफट से बन जाती है, क्योंकि गलती भी ज़रा में है, इसमें टाइम भी नहीं लगता है। बस ये लहसुन और हरी मिर्चें नॉर्मल दो से तीन चीज़ें ही डालने में ही बड़ी अच्छी सब्ज़ी बन जाती है ये। और बच्चे को, मेरे नवेद को भी पसंद आती है तो वो ले जाता है टिफ़िन में, खुशी से ले जाता है। उसको तो मैं ज़्यादा सब्ज़ी भाजी ही देती हूँ, रोटी क्योंकि उसका दोपहर का टाइम है ना, इसलिए ऐसी कोई स्नैक्स वगैरह वाली चीज़ें नहीं देती मैं। बनने के बाद हरा धनिया डाल देंगे हम यहाँ पर। और फिर ये रात का टाइम है, आठ आठ साढ़े आठ आठ बज के हाँ साढ़े आठ बजे का टाइम है। तो हम उनके घर गए थे तो उनके बेटे की थी मंगनी, तो लड़की वालों के घर मिठाइयाँ फ्रूट्स वगैरह लेके जाते हैं ना, तो वो सब चीज़ों की वीडियो बन रही थी, वीडियो बनाने वाले आए थे तो सारी चीज़ें इकट्ठा करके रख रहे थे। पहले तो हम सब लोगों के साथ में बनी दूल्हा के साथ, तो उस टाइम पे जाते साथ ही बनने लगी थी तो मैं उसकी तो शूट कर नहीं पाई, मतलब वीडियो नहीं बना पाई। वो फिर है ना मैंने जब बुरखा वगैरह उतारा, उसके बाद फिर मैंने ये चीज़ों की वीडियो बनाई कि आप लोगों को दिखाती हूँ आज के टाइम में भी मतलब चेंजिंग कितनी हो जाए, भले ही डिब्बों में पैक होके जाए, पर जो रस्में हैं वो चीज़ें तो होती ही होती हैं। बाकी जोड़ा वगैरह उन्होंने पहले भिजा दिया था और ये मेकअप वगैरह का सामान है, मिठाइयाँ और हार फूल, बस यही चीज़ें थी। क्योंकि अभी तो सिर्फ़ मंगनी थी, पर माशाल्लाह से उन्होंने काफ़ी अच्छे से सब कुछ करा था, बहुत ही मज़ा भी आया था। और ये वीडियो बनाने वाले हैं तो कह रहे थे आप बना लें वीडियो या हम बना लें तो मैंने बोला नहीं नहीं, हम दिखा देते हैं कि आप हैं वीडियो बनाने वाले, हम नहीं। यहाँ पर जब सब लोग निकलने लगे थे तो उन्होंने गाड़ी भी करी थी और ये बस भी थी। अच्छा हम लोगों को जाना था गाड़ी से, हम लेकर गए थे अपनी दोनों गाड़ियाँ, पर उन्होंने बोला सब इकट्ठे होके बस में जाएँगे तो अच्छा लगेगा, इकट्ठा होके अच्छा भी लगता है, क्यों फालतू में जाना गाड़ी से। तो फिर हमने अपनी गाड़ी वहीं खड़ी कर दी थी और बस में इकट्ठा होकर सब गए थे। और हवा भी रात का टाइम था ना तो अच्छी आ रही थी, और खुला खुला मौसम था, हवा भी चल रही थी, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। सब इकट्ठे होके जा रहे थे तो मज़ा भी आ रहा था, सब बातें वगैरह करते हुए जा रहे थे। तो थोड़ी दूरी पे था, मतलब उन्होंने लड़की वालों ने फार्म हाउस करा था ना, तो वो थोड़ी दूरी पे था, वो जंगल जैसा एरिया, देखो बिल्कुल सुनसान और आसपास जंगल जैसा एरिया। वैसे भी फार्म हाउस तो ज़्यादातर जंगल वाले एरियो में ही दिख रहा है। और चाँद देखें आप कितना माशाल्लाह से एकदम साफ़ दिख रहा था। और उन्होंने काफ़ी पटाखे वगैरह और अनार और ये सब चीज़ें जलाई थी, अच्छे से करी थी उन्होंने मंगनी माशाल्लाह से। और लोग भी ज़्यादा थे अच्छे काफ़ी। ये सारे अनार वगैरह जला रहे हैं, कितना प्यारे लग रहे थे देखने में, बहुत ही अच्छा। और अंदर भी उन्होंने फिर बाद में भी और करी थी फायरिंग वगैरह, वही कौन सा वो गन वगैरह चलाने का वो भी करा था, अभी वो भी दिखाऊंगी मैं। अच्छे से है ना करी थी उन्होंने सब चीज़ें। और हम लोगों को पहुँचते पहुँचते ही साढ़े नौ बज गए थे इकट्ठा होकर निकलने करने में। तो पहले तो हम लोग गए, सब लोग मिले जुले एक दूसरे से, फिर हम लोगों ने खाना वगैरह खा लिया था। ये दूल्हा है जिसकी मंगनी हो रही है, तो और यहाँ पर दुल्हन का चेहरा इसलिए छुपा दिया, अच्छा नहीं लगता किसी का ऐसे डालना, इसलिए मैंने ऐसे कर दिया। अच्छा मैंने बोला कि देखो रात का टाइम है तो स्विमिंग पूल वगैरह खाली पड़ा है, वरना दिन का टाइम होता तो सब लोग इसमें होते। नवेद का तो काफ़ी दिल हो रहा था, वो तो कि जाते टाइम ही कह रहा था मैं नहाऊंगा। मैंने बोला ऐसे मत नहाना जब तक कोई नहाए नहीं, पर रात का टाइम था तो कौन कैसे नहाता, सब अपनी उसमें इंजॉय करने में ही लगे थे, घूमने फिरने में, तो वो बैठ के इंजॉय कर रहे थे। यहाँ पर ये आखिरी में वो शूट वगैरह क्या करते हैं, वीडियो वाले करवाते हैं, वो सब हो रहा था। तो सब लोग बड़े मज़े कर रहे थे, खुश हो रहे थे। उनकी दूल्हा दुल्हन दोनों के साथ हो रहा है।
फायर वाला क्या है गन। फिर वापसी में हम लोग लौट के टाइम भी है ना आए थे गाड़ी में इकट्ठा होके। तो मेरी आज की वीडियो यहीं तक थी। आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। फिर मिलेंगे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।